हेलो बच्चों, मैं डॉक्टर नवलदे भारती। आज हम लोग Lecture 13 स्टार्ट करेंगे, जिसमें मस्क मिलन की कल्टीवेशन टेक्नोलॉजी को डिस्कस करेंगे। हम लोगों ने Lecture 12 में कुकुम्बर के कल्टीवेशन टेक्नोलॉजी को डिस्कस किया था, जो कि एक cucurbitaceous वेजिटेबल क्रॉप है। उसी तरह मस्क मिलन भी दूसरी cucurbitaceous वेजिटेबल क्रॉप है और बहुत ही पॉपुलर है। तो चलिए इसका कल्टीवेशन टेक्नोलॉजी डिस्कस करते हैं। जितनी भी cucurbitaceous वेजिटेबल है इनकी कल्टीवेशन टेक्नोलॉजी लगभग लगभग सेम है। आप देखेंगे तो सॉइल रिक्वायरमेंट, क्लाइमेटिक रिक्वायरमेंट और इंटरकल्चरल प्रैक्टिसेस जो भी हैं, ये सब आपको लगभग जो है सेम ही मिलेगी। कुछ चीज़ों में वेरिएशन है जिसको हम जगह जगह पर हाईलाइट करेंगे, तो आप लोग उस पर जो है ध्यान दीजिएगा ज़्यादा। चलिए पहले इंट्रोडक्शन थोड़ा सा इसका टैक्सोनॉमिक वो देख लेते हैं। इंट्रोडक्शन, बॉटनिकल नेम है मस्क मिलन का कुकुमिस मेलो, फैमिली इसकी कुकुरबिटेसी है, क्रोमोसोम नंबर है 24, बेसिक सेट इसका 12 होता है और जो कुकुमिस जीनस का, और डिप्लॉयड स्पीशीज है 24। इसका ओरिजिन है Persia and trans Caucasus region, मतलब ये मेडिटरेनियन रीजन और, और ट्रॉपिकल अफ्रीका में भी इसके कुछ स्पीशीज जो है पाए गए हैं। तो इस तरह से ये इसका सेंटर ऑफ ओरिजिन है, मेडिटरेनियन रीजन, ईरान इराक के आसपास वाला। इंट्रोडक्शन में देखते हैं, muskmelon is named because of the musky flavour. Musk melon का जो नाम मस्क मिलन रखा गया है वो इसलिए रखा गया है क्योंकि खरबूजे में आपने ध्यान दिया होगा जब उसमें उसकी एक अलग ही खुशबू होती है, एक अरोमा होती है, वो पर्शिया में एक तरह के परफ्यूम से मैच करती है, तो इसीलिए उसी बेस पर इसका नाम रखा गया है मस्क मिलन। मस्क परफ्यूम है पर्शिया में, उस परफ्यूम को ही मस्क कहते हैं, तो बिल्कुल वैसे ही इसका अरोमा होने की वजह से पर्शिया के लोग इसको मस्क मिलन बोले। और क्योंकि ये वहीं का ओरिजिन सेंटर, वहीं ईरान इराक पर्शिया वाले रीजन में ही ओरिजिनेट हुआ था, तो शुरुआत से ही वहीं से इसको ये नाम मिला है। मेलन का हमने मतलब बताया ही था, the word melon is derived from Latin word melo pepo. Melo pepo मतलब एप्पल शेप्ड, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जो एप्पल शेप्ड हो, है ना। तो जितने भी cucurbitaceous में मेलन ग्रुप में चीज़ें आती हैं, जैसे कि मस्क मिलन है, वाटर मिलन है, स्नैप मिलन है, इनके आगे मेलन इसलिए लगाया गया है क्योंकि इनका जो फ्रूट है वो थोड़ा एप्पल शेप्ड है। Musk melon is a desert fruit, desert fruit की कैटेगरी में आता है, ये सैलड में नहीं आता। इसको हम लोग एज अ फ्रूट की तरह, टेबल फ्रूट की तरह खाते हैं।
कैलो, लो कैलोरी होता है, हाईली मतलब इसमें कैलोरी ज़्यादा नहीं होती है, फैट फ्री होता है, कोलेस्ट्रॉल फ्री होता है, सबसे बड़ी चीज़ है। और लेकिन एक्सीलेंट सोर्स है विटामिन ए और विटामिन सी का। और मिनरल के टर्म्स में देखा जाए तो कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन, जो कि हम लोगों ने कुकुम्बर में भी देखा था कि कुकुम्बर भी विटामिन्स और मिनरल से रिच था और वाटर का कंटेंट ज़्यादा था। मस्क मिलन में एक चीज़ थोड़ी डिफरेंट हो जाती है कि इसमें विटामिन ए ज़्यादा होता है, वो इसलिए क्योंकि मस्क मिलन का जब जो फ्लैश होता है उसको जब आप कट करते हैं तो आप देखते हैं कि अंदर येलो कलर का या कभी-कभी ऑरेंज कलर का उसका फ्लैश दिखता है। वो होता है because of the presence of carotene, है ना। और कैरोटीन क्या, कैरोटीन कि, किसके लिए जो है जाना जाता है, किस, अगर कोई फ्रूट में कैरोटीन है तो इसका मतलब ये होता है कि जो है ये विटामिन ए को प्रिकर्सर है, है ना। यानी उस फ्रूट, यानी कैरोटीन जो है विटामिन ए की सिंथेसिस में रोल प्ले करता है, तो कैरोटीन इसमें जो है वो पाया जाता है। और मस्क मिलन में जो एडिबल पोर्शन है, जो खाने वाला पोर्शन है, वो कहलाता है पेरिकार्प। ये बात याद रखिएगा, पूछा जाता है कि edible portion of muskmelon, खरबूजे का जो खाने वाला भाग है उसको क्या बोलते हैं, उसको पेरिकार्प बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि मीजोकार्प और एंडोकार्प का जो पोर्शन सेंटर में होता है, बीज, बीज के साथ जो प्लेसेंटा सब लगा हुआ होता है वो वो निकाल दिया जाता है। उसके बाद है नेक्स्ट है muskmelon is considered beneficial to the people suffering from heart disease. क्योंकि है ना, जो लोग हार्ट हार्ट डिजीज की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो <coughs> उनके लिए मस्क मिलन अच्छा माना गया है, क्योंकि मस्क मिलन में एडो एडिनोसिन जो है नाम का केमिकल होता है, तो जो है ये एक नाइट्रोजनस बेस कंपाउंड है, एडिनोसिन कंपाउंड है, जो कि एंटीकोगुलेंट इसकी एक्टिविटी होती है। एंटीकोगुलेंट मतलब ये ब्लड को जमने नहीं देता, कोगुलेट नहीं होने देता, खून का थक्का नहीं बनने देता, है ना। तो इसलिए भी ये हार्ट रिलेटेड जो या ब्लड रिलेटेड किसी भी प्रॉब्लम को ये क्योर करता है। तो नेक्स्ट है due to high beta carotene muskmelon rank high as an anti carcinogenic. Beta carotene होने की वजह से ये एंटी कैंसरस भी है। तो देखिए इतने सारे इसके मेडिसिनल जो है फ़ायदे हैं मस्क मिलन के, है ना। विटामिन और मिनरल का सोर्स तो है ही, साथ ही साथ ये एंटी कोगुलेंट भी है और एंटी कार्सिनोजेनिक भी है। नेक्स्ट है types of muskmelon. Muskmelon कितने टाइप्स के होते हैं, मतलब स्पेसीज वाइज इनमें कितने वेरिएशन है। अगर आप मस्क मिलन भी आपने मार्केट में भी बहुत तरह के देखे होंगे। एक होता है कुकमिस मिलो वेराइटी रेटिकुलेटस। जो कुकमिस मिलो वेराइटी रेटिकुलेटस है, आपने देखा होगा मार्केट में एक मस्क मिलन आता है जिसमें जाल जैसी नेट सरफेस जो होती है उसके छिलके की, उसमें जैसे जालीदार जो है वो बने, उभार बने हुए होते हैं सरफेस पर, है ना। स्किन जो होती है या छिलका जो होता है वो नेट हो, नेटेड होता है। तो और स्किन काफ़ी हार्ड होती है, टफ होती है, मीडियम साइज़ का होता है और उसका जो अंदर फ्लैश होता है वो कलरफुल होता है, या तो ऑरेंज होगा या ग्रीन या क्रीम कलर का होगा। तो वो स्पीशीज़ है कुकुमिस मिलो वेराइटी रेटिकुलेटस। दूसरी है स्पीशीज़ कुकुमिस मेलो वेराइटी कैंटालूपेंसिस। ये यूरोपियन कैंटालूप्स है। ये भी जो है इनकी भी सरफेस थोड़ी सी नेट नेट टाइप की होती है, लेकिन वो एकदम कुकुमिस रेटिकुलेटस ग्रुप से बिलोंग नहीं करती। रेटिकुलेटस में आपने ये भी देखा होगा कि नेटेड सरफेस तो रहती है, साथ ही लंबी लंबी धारियाँ भी बनी होती हैं। कैंटालूप में लंबी धारियाँ नहीं होती हैं, सिर्फ नेट बन नेट जैसी सरफेस होती है। उसके बाद है कुकुमिस मिलो वेराइटी इनोडोरस। इसे जो है विंटर मिलन भी बोलते हैं। हन, इसमें हनी ड्यू, कसाबा, क्रेंशॉ मिलन, ये सब इसमें इस कैटेगरी में आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कुकमिस मिलो वेराइटी फ्लेक्सोसस या यूटिलिस्मस, लॉन्ग मिलन या ककड़ी। ये भी इसी जीनस से बिलोंग करती है। ककड़ी भी स्पेशीज अलग है, कुकमिस मिलो है, ककड़ी भी कुकमिस मिलो है, लेकिन जो वेराइटल स्पेशीज है वो है यूटिलिस्मस या फ्लेक्सोसस। <clears throat> फिर नेक्स्ट है कुछ और भी स्पीशीज़ हैं जो कि बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस उनका नहीं है, लेकिन ये ये चारों स्पीशीज़ इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है। रेटिकुलेटस, कैंटालूपेंसिस, इनोडोरस और फ्लेक्सोसस या ककड़ी, ये चारों का कमर्शियल लेवल पर उत्पादन होता है। बाकी स्पीशीज जिनका कमर्शियल लेवल पर ज़्यादा उत्पादन नहीं होता वो है कुकुमिस मिलो वेराइटी मोमोर्डिका, मतलब फूट, स्नैप मिलन, जिसकी हम लोग हम लोगों ने फर्स्ट लेक्चर में बात की थी। फूट को हिंदी हिंदी में फूट बोलते हैं स्नैप मिलन को, और ये भी जो है थोड़ा सा जो है शेप इसका मस्क मिलन जैसा नहीं होता, थोड़ा लंबा होता है और स्वीटनेस थोड़ी सी कम होती है। ये अक्सर गांव वगैरह में पाया जाता है। उसके बाद दूसरी स्पीशीज़ है कुकमिस मिलो वेराइटी चीटो। ये भी एप्पल मिलन या मैंगो मिलन इसको बोलते हैं, स्मॉल साइज़ के होते हैं। फिर नेक्स्ट है कुकमिस मिलो वेराइटी कोनोमोन। कोनोमोन को आप लोग जानते होंगे, ये इसको जो है पटुआ भी बोलते हैं। छोटे छोटे से परवल जैसे फ्रूट आते हैं, वाइल्डली ग्रो करते हैं, हम लोग जनरली उसको पटुआ के नाम से जानते हैं या कहीं अलग अलग जगह पे रीजनल लेवल पे दूसरे नाम से भी इसको जाना जाता है, है ना। वो भी पक जाता है तो लोग खाते हैं, तो वो है, वो है कुकमिस मिलो वेराइटी कोनोमोन। फिर है कुकमिस मिलो वेराइटी ड्यूडियन, इसको फ्रेग्रेंट मिलन या पॉकेट मिलन भी बोलते हैं। ये भी उसी के जैसा थोड़ा बहुत दिखता है, लेकिन ये दूसरा फ्रूट है। फिर है कुकमिस मिलो वेराइटी मकुआ, ये भी जापान में पाई जाने वाली स्पीशीज़ है। तो ये देखिए थोड़ा सा लेस इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस रखने वाली स्पीशीज़ है, पर है सब कुकमिस मिलो से बिलोंग करने वाली इसकी सब स्पीशीज़, ठीक है।
तो इनको आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ये जो कुकमिस मिलोर से बिलोंग करने वाली जितनी स्पीशीज़ हैं, एक्चुअली इन स्पीशीज़ का जो बेनिफिट है ये हम लोगों को प्लांट ब्रीडिंग में मिलता है, है ना, क्योंकि बहुत सारी इन स्पीशीज़ में ऐसे कैरेक्टर हैं जो हम लोग अपनी इन कमर्शियल वेराइटीज़ जैसे रेटिकुलेटस है, कैटालोपेंसिस है, इनोडोरस है, फ्लेक्सोसस है, इनमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इसलिए इन इन स्पीशीज़ का जानकारी होना और इनको कंजर्व करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। अब आइए वेराइटीज़ की बात करते हैं कि वेराइटीज़ कौन-कौन सी पाई जाती हैं। तो जो इवॉल्व वेराइटीज़ हैं मस्क मिलन में अलग अलग इंस्टीट्यूट से जो इवॉल्व की गई हैं, जैसे अर्का राजहंस, अर्का जीत, ये आई I H R Bangalore से रिलीज्ड है। पूसा मधुरस, पूसा शरबती, पूसा मधुरस ये I R I की है। पूसा शरबती ये हाइब्रिड वेराइटी है, I R I से रिलीज़ की गई है। क्रॉस है कुंटाना और पाउडरी मिल्ड्यू रेजिस्टेंस सिक्स, मतलब कोई वैरायटी थी जो पाउडरी मिल्ड्यू रेजिस्टेंस सिक्स से उस, मतलब जो है लाइन थी वो, और तो इन दोनों के क्रॉस से पूसा शरबती इवॉल्व हुई है। फिर है पूसा रसराज, ये एक एम थ्री और दुर्गापुर मधु से क्रॉस कराई गई है। हरा मधु, दुर्गापुर मधु, पंजाब सुनहरी, ये भी हाइब्रिड है, हरा मधु और एडिस्टो का हाई क्रॉस है। उसी तरह पंजाब रसीला, ये फूट और एक इंडियन लोकल कल्टीवार से क्रॉस से रिलीज की गई है, नोन नहीं है। पंजाब हाइब्रिड, ये एफ वन हाइब्रिड वेराइटी है जिसमें मेल स्टेराइल लाइन को क्रॉस कराया गया हरा मधु से। हिसार मधुर C S S Hisar, C S S, C C S Hisar से रिलीज्ड है। हिसार सरस, काशी मधु आई आई वी आर वाराणसी से जो है रिलीज्ड है। और एम एच वाई फाइव ये भी हाइब्रिड है, दुर्गापुर मधु और हरा मधु का क्रॉस है। तो ये अब तक की पॉपुलर जो वेराइटीज़ हैं मस्क मिलन या खरबूजे की जो अलग-अलग इंस्टीट्यूट से रिलीज्ड हैं वो ये हैं। इनको आपको याद करना ही करना है किसी भी तरह से। और जो हाइब्रिड है उनके पेरेंट को अगर अभी नहीं याद होते हैं तो कोई नहीं, लेकिन एग्जाम्स वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से याद होने चाहिए। तो कौन सी हाइब्रिड है और कौन सी नॉन हाइब्रिड है वो आप लोग थोड़ा ध्यान देते रहिए। अब चलिए कल्टीवेशन टेक्नोलॉजी में क्लाइमेट, सॉइल और सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं। तो देखिए मस्क मिलन भी वार्म सीजन क्रॉप है, ये भी ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन में कहीं भी आसानी से ग्रो किया जा सकता है। इसको जो है लॉन्ग डे और ड्राई वेदर और साथ ही साथ तेज़ धूप की रिक्वायरमेंट होती है। <clears throat> मस्क मिलन को लॉन्ग डेज, ड्राई वेदर और अबंडेंट सनशाइन यानी तेज़ धूप, यानी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में धूप की रिक्वायरमेंट होनी की रिक्वायरमेंट होती है। और फ्रॉस्ट को टॉलरेट नहीं कर सकता, पाला बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसीलिए अगर टेम्परेट कंट्रीज़ में या टेम्परेट रीजन में इसका कल्टीवेशन करना है तो प्रोटेक्टेड कंडीशन में करना होगा।
ऑप्टिमम टेम्परेचर जो इसके जर्मी सीड के जर्मिनेशन के लिए वो 23 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। और सीड जर्मिनेशन के बाद क्रॉप अच्छे से ग्रो करे और फ्रूट अच्छे से डेवलप हो तो टेम्परेचर रेंज 35 से 40 के बीच सूटेबल माना गया है। एबव 45 डिग्री सेंटीग्रेड्स भी बहुत ज़्यादा भी तेज़ अगर टेम्परेचर हो जाता है तो वो अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि वाइन में विल्टिंग मतलब प्लांट जो है विल्ट करने लगता है, मुरझाने लगता है और फ्रूट्स में सनबर्न हो जाता है, है ना। तो दिन अगर जो है बहुत ज़्यादा वार्म है या गर्म है, लेकिन रात या जो नाइट है वो ठंड ठंडी होनी चाहिए। तो कूल नाइट और वार्म डे ये आइडियल है, ताकि जा इस मतलब इसके कल्टीवेशन के लिए कूल नाइट और वार्म डे होने की वजह से शुगर का एक्यूमुलेशन ज़्यादा हो जाता है, इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में मिठास जो है इसमें एक्यूमुलेट हो जाती है। तो ये चीज़ हमने कुकुम्बर में भी देखा था कि जो है कूल नाइट और वार्म डेज जो है वो इसेंशियल है। उसके बाद नेक्स्ट है excessive humid condition promote occurrence and spread of disease. Humidity अगर इन्वायरमेंट में ज़्यादा हुई तो डिजीज़ की प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट होंगी, जैसे कि डाउनी मिल्ड्यू, जितने भी फंगल अटैक या बैक्टीरियल अटैक की प्रॉब्लम आ सकती है। तो एक्सेसिव जो ह्यूमिडिटी है वो जो है फंगल और बैक्टीरियल अटैक को चांसेस देती है। तो ह्यूमिडिटी इन्वायरमेंट में नहीं होती है। इसीलिए आप देखिए रिवर बेड जो कल्टीवेशन किया जाता है मस्क मिलन का, रिवर बेड में क्या होता है, उस नदी के किनारे जो उसके नदियों के जो बैंक होते हैं, रिवर बैंक होते हैं, वहाँ पे क्या होता है, दिन में तो गर्मी रहती है, अच्छी खासी सनशाइन भी मिलती है, और रात में नदियों के किनारे जो जो बलुई जो उसका बैंक है, जो जहाँ सैंडी बैंक है जो, वो बहुत जल्दी मतलब मेन लैंड के कंपैरिजन में बहुत जल्दी ठंडा भी हो जाता है। तो इसलिए वो जो एरिया है वो मस्क मिलन के लिए या किसी भी cucurbitaceous वेजिटेबल के कल्टीवेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना गया है।
उसके बाद नेक्स्ट है सॉइल कंडीशन। सॉइल कंडीशन की बात की जाए तो इसको भी सैंडी लोम सॉइल या लोम सॉइल <coughs> बेटर है, और साथ ही साथ सॉइल जो है फर्टाइल होनी चाहिए, ऑर्गेनिक मैटर में रिच होनी चाहिए। लाइट सॉइल होगी मतलब सैंडी सॉइल होगी तो गर्म भी जल्दी होगी, वार्मनेस ज़्यादा होगी और फ्रूट की मैच्योरिटी जो है वो जल्दी होगी, यानी अर्ली फ्रूटिंग होगी। और ये थोड़ा सा एसिडिक सॉइल को टॉलरेट भी कर लेता है। Muskmelon is slightly tolerant to acidic soil but grows better when pH between six to seven. Tolerate कर सकता है लेकिन सिक्स टू सेवन के बीच का पीएच सूटेबल है। Alkaline soil with high salt concentration is unsuitable for muskmelon. मतलब जो एल्कलाइन सॉइल है और या सेलाइन सॉइल है वो इसकी कल्टीवेशन के लिए सूटेबल नहीं है। सोइंग टाइम और सीड रेट की अगर बात करें <clears throat> तो वही है जैसे कुकुम्बर में। नॉर्थ इंडिया में अगर रिवर बेड में कल्टीवेशन कर रहे हैं, मतलब नदियों के बैंक पर कर रहे हैं, तो नवंबर में प्लांटिंग कर देंगे तो हमें फरवरी तक जो है दिसंबर फरवरी मार्च तक हमें फ्रूट्स मिलने लगेंगे, अर्ली फ्रूटिंग हमें मिलती है। तो रिवर बेड पर नवंबर में ही प्लांटिंग करते हैं, लेकिन मेन लैंड में अगर करना है, खेतों में, फील्ड वगैरह में, तो हमें फरवरी में प्लांटिंग करनी होगी। साउथ इंडिया या सेंट्रल इंडिया में प्लांटिंग टाइम होता है अक्टूबर नवंबर, वहाँ तो वहाँ भी वही होता है क्योंकि वहाँ ठंडियाँ बहुत ज़्यादा नहीं पड़ती हैं, ईयर राउंड माइल्ड क्लाइमेट होता है। सीड रेट की बात की जाए तो एक से डेढ़ किलो सीड सफिशेंट है for planting in one hectare. एक हेक्टेयर में प्लांटिंग के लिए एक से डेढ़ के जी सीड सफिशेंट है। Raising nursery of muskmelon, देखिए मस्कमिलन वैसे तो डायरेक्ट सीडेड होता है, बीज से ही इसको डायरेक्ट इसका बीज ही बोया जाता है फील्ड में, लेकिन अगर आप अर्ली क्रॉप चाहते हैं, जैसे आप अपने खेतों में कर रहे हैं, रिवर बेड में नहीं, अपने खेतों में या फील्ड कंडीशन में कर रहे हैं, लेकिन अर्ली क्रॉप चाहते हैं, तो आप इस जो है नवंबर में ही, अक्टूबर नवंबर में, मतलब नवंबर दिसंबर में आप इसके बीज को पॉली बैग में बो दीजिए। पॉली बैग में मिट्टी या खाद वगैरह भर के इसके बीज को बो दिया जाता है और फिर उसको किसी प्रोटेक्टेड कंडीशन में पॉली बैग को रख दिया जाता है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है फ्रॉस्ट वाली या बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर एक्सपोजर ना हो। फिर उसके बाद आप जो है इसको जैसे ही फरवरी का टाइम आता है तो आप फाइनली इन पौधों को लेकर के फील्ड में ट्रांसप्लांट कर दीजिए। तो ये भी एक तरीका होता है अर्ली कि बीज हम डायरेक्ट फील्ड में तो नहीं डाल सकते नवंबर में, क्योंकि नवंबर दिसंबर में ओपन कंडीशन में जो है ठंड जनवरी में बहुत पड़ती है, डायरेक्ट पाला पड़ सकता है। तो हम इस तरह से पॉली बैग्स में बीज पहले से उगा ले प्रोटेक्टेड कंडीशन में और फिर फरवरी में हम उसको प्लांट कर दें। तो ये भी एक अर्ली क्रॉप लेने का एक तरीका है कि तब जो है दो से तीन पत्ती का जब पौधा हो जाएगा तो उसे फील्ड में ट्रांसप्लांट कर लेंगे। तो ये वही तरीका है कि मस्क मिलन की नर्सरी, मस्क मिलन ही क्या, आप कुकुम्बर, मस्क मिलन, वाटरमेलन, किसी को भी इस तरीके से अर्ली क्रॉप लेनी है तो आप इस तरह से कर सकते हैं।
उसके बाद है method of sowing and spacing, बुआई कैसे करेंगे और कितनी दूरी पे। तो ये वाटर लॉगिंग नहीं होना चाहिए मस्क मिलन को, रेज्ड बेड में इसीलिए जो है प्लांट किया जाता है। और जो प्लांट की डिस्टेंस है बेड टू बेड या रो टू रो अगर हम बात करें तो तीन से चार मीटर होनी चाहिए बिटवीन बेड्स या रो टू रो, और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस पैंतालीस से साठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, है ना। और सोइंग जो करते हैं वो जो रिज बनाते हैं या रेज्ड बेड बनाते हैं उसके दोनों साइड पे करते हैं। साथ ही साथ जो है स्प्राउट भी जल्दी से स्प्राउट कर जाए, इसलिए इस बेहतर हो कि इसको जो है प्री स्प्राउटेड सीड हम इस्तेमाल करें। और प्री स्प्राउटेड सीड के लिए हमें ए, मतलब जो है चौबीस घंटे पहले या तो पानी में सीड को जो है डुबा मतलब भिगो देते हैं, जिससे कि वो जो है स्प्राउट कर जाए, जर्मिनेट कर जाए, तो स्प्राउटिंग जो है वो जल्दी होगी। Manure fertiliser, excessive nitrogenous fertiliser नहीं हमें अप्लाई करना है, बहुत ही केयरफुली हमें नाइट्रोजन अप्लाई करना है क्योंकि वो मेल मेल फ्लावर को इंड्यूस करता है, ये हम लोगों ने पहले भी देखा है। फॉस्फोरस का एप्लीकेशन ज़रूरी है ताकि फ्रूट का साइज, फ्रूट्स अच्छी साइज़ का फ्रूट डेवलपमेंट हो, शुगर कंटेंट ज़्यादा ज़्यादा हो। और ऑप्टिमम यील्ड के लिए एफ वाई एम पच्चीस टन पर हेक्टेयर अप्लाई करते हैं, वो तो फील्ड प्रिपरेशन के दौरान ही करनी होगी। और एन पी के का जो रेशियो है वो 125 केजी नाइट्रोजन, 60 केजी फॉस्फोरस और 60 केजी पोटास पर हेक्टेयर अप्लाई करनी होती है। फॉस्फोरस और पोटास की फुल डोज और नाइट्रोजन की हाफ डोज फील्ड प्रिपरेशन के दौरान डालते हैं और नाइट्रोजन की बाकी हाफ डोज उसको दो स्प्लिट डोजेज में, मतलब एक एक महीने के इंटरवल में प्लांटेशन के बाद अप्लाई करते हैं। फिर नेक्स्ट है इरिगेशन। मस्क मिलन को जो है फ्रीक्वेंट इरिगेशन चाहिए, मतलब जल्दी जल्दी इरिगेशन चाहिए लेकिन बहुत कम, हम बहुत ज़्यादा इरिगेशन पहली बार में नहीं करते हैं। <coughs> मतलब कि जो है सैंडी सॉइल में अगर आप करते हैं तो देखिए सैंडी सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा नहीं होती है, तो आपको जल्दी जल्दी सिंचाई करनी होती है, लेकिन ज़्यादा अमाउंट ज़्यादा नहीं होगा, होना चाहिए सिंचाई का, है ना। तो अर्ली स्टेज में ज़्यादा इरिगेशन की ज़रूरत पड़ती है। फर्स्ट इरिगेशन तो ट्रांसप्लांटिंग के तुरंत बाद ही करना पड़ता है और उसके बाद के इरिगेशन जो है वीकली इंटरवल पर। फ्रीक्वेंट इरिगेशन जो है मैच्योरिटी के टाइम पे ज़्यादा इरिगेशन नहीं करना होता, वरना जो है टीएसएस जो है वो कम हो जाता है और फ्रूट की सेल्फ लाइफ भी कम हो जाती है, यानी फ्रूट जब मैच्योर होने लगे तो ज़्यादा इरिगेशन नहीं करते हैं। इरिगेशन जो है वाटर चैनल के थ्रू ही अप्लाई किया जाता है, डायरेक्ट मतलब फ्लडिंग नहीं कर, करना चाहिए, क्योंकि फ्लडिंग होगा तो पूरा पौधा, क्योंकि वो तो ज़मीन में ही, पौधा ज़मीन में ही क्रीप करता है, तो पूरा फ्लडिंग करने से पत्तियाँ और सारी चीज़ें, पत्तियाँ और सारी पत्तियाँ और पौधा सब कुछ जो है वाटर के टच में आएगा और वो रॉटिंग होगी, तो जिससे फंगल जो है इन्फेक्शन के चांस।
नेक्स्ट है वीड कंट्रोल। वीड कंट्रोल जो है इनिशियल स्टेज में ज़्यादा ज़रूरी होता है, जब पौधा स्प्रेड नहीं किया होता, पौधे छोटे होते हैं तो उनके बीच में जो स्पेसेस होती हैं रो टू रो या प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस होती है, उसमें वीड जो है आना स्वाभाविक है। तो इसलिए weed removal manually initial stage में कर देना ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन केमिकल रिमूवल भी कर सकते हैं। तो वही हर्बिसाइड आप कोई जैसे राउंड अप या फ्लोक्लेरिन आता है, फ्लोक्लेरिन के नाम से आता है राउंड अप, तो उसका सोल्यूशन बना के आप एक हेक्टेयर की रेट मतलब पर हेक्टेयर 1.2 लीटर या 1 लीटर का सोल्यूशन बना के आप स्प्रे कर दीजिए। बाद में जब एक बार प्लांट पूरा स्प्रेड कर जाता है तो फिर जो है वीड की प्रॉब्लम जो है ऑटोमेटिकली आती नहीं, क्योंकि स्पेस रहती नहीं वीड को ग्रो करने के लिए। Role of plant growth regulator. Plant growth regulator मतलब कि अगर फीमेल फ्लावर का प्रोडक्शन इंक्रीज करना है तो हम बाहर से सिंथेटिक जो है हार्मोन का भी स्प्रे कर सकते हैं या ग्रोथ रेगुलेटर का, जैसे कि इथेफोन। इथेफोन या इथरल हम लोग जानते हैं, हमने डिस्कस किया था पिछले वीडियो में कि इथाइलिन जो है फीमेल फ्लावर प्रोडक्शन को बढ़ाता है। तो ethephon at the rate 250 ppm spray करने से फीमेल फ्लावर प्रोडक्शन बढ़ता है, जिसकी वजह से फ्रूट की यील्ड जो है वो बढ़ जाती है। और ये इथेफोन का स्प्रे तब करेंगे जब पौधा दो से चार पत्ती का हो, मतलब छोटा हो तभी कर देना है। और अगर मेल फ्लावर इंड्यूस कराना है, मेल फ्लावर का प्रोडक्शन लेना है ब्रीडिंग के टाइम पर, जब जब आप ब्रीडिंग के पर्पज से उगाए हो तो आप सिल्वर थायोसल्फेट या सिल्वर है ना एजी जो है हाँ सिल्वर थायोसल्फेट का आप स्प्रे करेंगे 300 से 400 ppm का सोल्यूशन बना के गाइनोशियस प्लांट पर। उसके बाद नेक्स्ट है जो है वीड कंट्रोल हो गया, role of plant growth regulator. उसके बाद नेक्स्ट है हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग के लिए जो है प्रॉपर मैच्योरिटी जो है इंडिकेटर आपको पता होना चाहिए, मैच्योरिटी इंडेक्स कि कब हमें जो है मुस्क मिलन को हार्वेस्ट करना है। तो जो है फ्रूट सेट हो जाए, जब छोटे से फ्रूट, जब फर्टिलाइजेशन के बाद जैसे ही छोटा सा फ्रूट आपको दिखने लगता है तो वो फ्रूट सेट स्टेज होती है, ओवरी हल्की सी स्वेल्ड आपको दिखेगी, उस दिन से लेकर के 30 से 40 दिन के अंदर ये माना जाता है कि महीने भर में फ्रूट जो है मैच्योर हो जाता है, मार्केटिंग के लिए रेडी हो जाता है या हार्वेस्टिंग के लिए। और अगर बोआई से काउंट करना चाहते हैं दिन, तो बोआई के पैंसठ से 70 दिन बाद फ्रूट हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाता है। हार्वेस्टिंग जो करनी चाहिए वो मॉर्निंग आवर्स में करनी चाहिए। इससे मॉर्निंग आवर्स में वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है, फ्रूट की क्वालिटी जो है अच्छी रहती है और फ्रूट में हीट ज़्यादा हीटेड नहीं होता है, है ना। और हार्वेस्ट करके तुरंत उसको शेडी लोकेशन में रख दीजिए। और एक कलर देख करके भी आप मैच्योरिटी जज कर सकते हैं कि अगर ग्रीन से येलो में कलर में डेवलप हो गया हो, ग्रीन फ्रूट जो है ग्रीन कलर से येलो कलर में कन्वर्ट हो गया हो, तो वो समझ जाइए कि हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है। और तीसरा तरीका है हार्वेस्टिंग का चेक करने का, वो है full slip stage. Full slip stage हम तब कहते हैं कि जब जो फ्रूट है उसकी जो पेडिसिल प्लांट से जो लगी है वहाँ पर थोड़ा सा उंगली से प्रेशर देने पर अपने आप फ्रूट जो है वो पौधे से अलग हो जाता है, है ना। स्लिप मतलब उसकी जो पेडिसिल है वो अपने आप जो है वो फ्रूट से अलग हो जाएगी, तो इसे बोलते हैं फुल स्लिप स्टेज, है ना। थोड़ा सा ही प्रेशर देने पे फ्रूट अलग हो जाता है, तो ये इसका मैच्योरिटी इंडेक्स है। तो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है इसी, ये, इसी को कि मस्क मिलन का मैच्योरिटी इंडेक्स क्या है, तो आप पूछा रहेगा कि अलग-अलग नाम होगा, पर आपको फुल स्लिप स्टेज याद रखना है कि ये मस्क मिलन का मैच्योरिटी इंडेक्स है, ये पूछा गया है, तो इसको इम्पॉर्टेंट तौर पर इसको ध्यान रखिएगा। यील्ड की अगर बात की जाए तो ये vary to variety to variety vary करता है, इन्वायरमेंटल कंडीशन पे भी डिपेंड करता है, लेकिन एवरेज यील्ड देखा गया है कि डेढ़ सौ से तीन सौ क्विंटल पर हेक्टेयर जो है यील्ड जो है मस्क मिलन में मिलती है, यानी या पंद्रह से तीस टन भी कह सकते हैं। पोस्ट हार्वेस्ट हैंडलिंग की अगर बात की जाए तो after harvesting fruit uniform fruit size होना बहुत ज़रूरी है। तो जो है वो क्योंकि यूनिफॉर्म फ्रूट साइज़ होता है, एक ही साइज़ का फ्रूट होता है, तो मार्केट में प्राइस अच्छी मिलती है। तो हार्वेस्टिंग के बाद मस्क मिलन को ट्रक्स वगैरह में अच्छे से गनी बैग्स में पैक करके फिर ट्रक्स या किसी भी माध्यम से आप जो है ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। बस ये ध्यान देना है कि जो है किसी भी तरह से फ्रूट को डैमेज ना हो। मार्केटिंग से पहले फ्रूट को वॉश नहीं किया जाता है, वॉश करने से उसका जो है शेल्फ लाइफ जो है वो कम हो जाती है और ये काफ़ी पेरिशेबल होता है, रेस्पिरेशन रेट इसमें काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। इसको दो रूम टेम्परेचर पर तो दो से चार दिन के लिए रख सकते हैं। रूम टेम्परेचर मतलब विदाउट स्टोरेज में नहीं, ऐसे नॉर्मल रूम में दो से चार दिन तक आप इसे रख सकते हैं। लेकिन कोल्ड स्टोर में आप इसको जो है दो से तीन हफ्ते तक रख सकते हैं, लेकिन उसका टेम्परेचर जो मेंटेन होना चाहिए कोल्ड स्टोर में वो दो से चार डिग्री सेंटीग्रेड और पचासी से नब्बे परसेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। तो ये मस्क मिलन के कल्टीवेशन से रिलेटेड सारी बातें थी। तो इसमें आपने देखा होगा कि लगभग जो है कुकुम्बर से ही चीज़ें काफ़ी कुछ कुकुम्बर के ही जैसी इसकी भी रिक्वायरमेंट है, लेकिन कुछ चीज़ों पर जहाँ जहाँ डिफरेंस है तो उसको आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग वाटरमेलन को डिस्कस करेंगे। Thank you.